नमस्कार मैं हूँ आपके साथ सोनिया जोहान बुलिटिन का आगाज करते हैं हरियाना के खबरों के साथ रुख करते हैं खबरों के ओर बिजपी निता करण चौच्छी ने आज तो शाम शित्र के गाउं आलमपूर थिलोड बादल वाला और बिडोला और भारिवास गाउं का दोरा क्या एस अवसर पर उन्होंने लोगों के जन समस्याए सुनी, अधिकारीों को उनके तुरन्त समाधान के नरदेश दिये कॉंगरस के नितादोरा हरियाना में पूरे बहुमत से सरकार बनाने के दावे के बारे में बोलते हुए कहा के कॉंग्रिस निताओं को मुंगेरी लाल के हसीन सपने देखने छोडने चाहिए और साथ ही बिजपे हरियाना में तीसरी बार पूरे बहुमत से सरकार बनाने जा रही है विकास दीर बजट है और आने वाले समय में आप लोग देखिएगा देश बहुत ही जबर्दस व्रगती के रास्ते के उपर प्राजिक्टी उसकी चलेगी विकसित भारत का बदार मंत्री का सपना है दोजार 27-27 तका उसका नीम रखी गई और ये नीम इतनी सूदेड होकर आने वाले समय के लिए जाहे ग्रामीन चेतरों जाहे नौ जवानों बच्चों के लिए हो जाहे हमारे तारखानों के लिए हो चलेए बरते अगली खबर के और प्रदेश में कावड यात्रा को लेकर सुरक्षा ववस्था देखते हुए सीयम ने वरिष्ट पुलिस अधिकारियों के साथ समिक्षा बैठक की और साथी उन्हें जरूरी दिशा निर्देश दिये गोरतलब है कि 22 जुलाई से 2 अगस तक कावड यात्रा पस्तावत है और ऐसे में लाखों के संख्या में शरधालू हरिद्वार से पैदल चलकर कावड लाएंगे और साथी इसे को देखते हुए कावड यात्रा में शरधालू के सुरक्षा के लिए हर्याना पुलिस की और से पुखता इंतिजाम किये गए और इसे को लेकर हरियाना पुलिस ने कावड़ियों और साथी आमजन से अपिल की है कि वे कानून और पुलिस प्रशासन के जारी किये गए निर्देश का पालन करें जैसा कि हम सभी जानते हैं दो अगस को शिवरात्री का त्योहार है तता कावड यात्रा 22 जुलाई से 2 अगस तक प्रसावित है ऐसे में लाकों की संक्या में शरदालू हरी द्वार से पैदल चलकर कावड लाएंगे जिसका पवित्र जल भगवान शिव पर चड़ाए जाएगा कावड यात्रा एवन कावडियों की सुरक्षा एवन सुविधा को ध्यान में रखते हुए माननीय मुख्य मंत्री हर्याना ने वरिस्ट पुले साधिकारियों के साथ समिक्षा की और उन्हें अवश्यक देशा निदेश दी हर्याना कैबिनेट में मंत्रे कवरपाल गुजर का बजट को लेकर बयान सामने आए उन्होंने कहा कि बजट में शामल के गए हार योजना में हर्याना भी शामल है बजट अर्थ ववस्था को मजबूत करने वाला बजट है ये बजट मील का पत्थर साबत होगा अर्थ ववस्था को मलेगी मजबूती और आप देख सकते हैं कवरपाल गुजर ने प्रेस कॉन्फरेंस कर बजट के बारे में पर्तिक्रियादी कहा कि अर्थ ववस्था को मजबूती मिलेगी और साथ ही कहा कि मील का पत्थर साबित होगा ये बजट देखिए बजट जो है वो पूरे देश का बजट है और अगर बजट में पौने दो लाख क्रोड रुपे किसान हुए ग्रामिड विकास के लिए रखे गए तो उसमेँ रियाणा नहीं हैगा अगर तीन लाख क्रोड रुपे महिलाओं से जुड़ी योद्णाएं के लिए रखे गए अगर वृट डो क्रोड रुपे उसमें रियाणा नहीं हैं और ये बजट जो है वो अर्थवरस्था को मदबूत करने वड़ा बजट है और अभी तक जो बजट और भी प्रस्तुत किये देखिए चुनाव से पहले भी जो बजट प्रस्तुत किया गया वो भी लोकल भावना बजट ने था वो भी अर्थवरस्था को मदबूत करने प्राव, गधे, सिवर, पाने के समस्य समें तमाम परिशानियों से लोग बरिशान हैं। जब से उन्होंने चुना गया उसके बाद वो कभी कालूमियों की तरफ नहीं गए। ये तस्विरे तिगाउं से हैं जहां तिगाउं मांगे हिसाब और वधायक राजिश श्रिनागर को घेरा देख सकते हैं तस्विरों में पूरे गाउं की हालत बदहाल नजर आ रही है। सड़के बदहाल हैं और साथी तमाम ऐसी मांगे हैं जुन को लेकर तिगाउं में हिसाब मांगे कारिकरम काल जुन किया गया देख सकते हैं तस्विरों में जजर में अपने विभिन मांगू को लेकर सर्व करमचारी संग ने लगुसाच्री वाले में धर्ना दिया और प्रदर्शन किया इस धर्ना प्रदर्शन में विभिन विभागू के करमचारी मौजूद रहे धर्ना प्रदर्शन के करमचारी उने हरियाना सरकार के खिलाफ जम कर नारे बास भी की और इसे के साथ करमचारी नेताओं ने कहा कि अपनी मांगू को लेकर सर्व करमचारी संग बशले लंबे समय से संगः शुकर रहा है लेकिन सरकार उनकी मांगू को पूरा करने के बज और उन्होंने कहा कि उनकी मांगे कच्चे करमचारियों को पक्का करने नियमत भरती करने आथवा वेतन आयूग लागू करने और वेतन विसंगतियों को दूर करने की प्रमुख रूप से है और साथी ये सभी मांगे लंबित है लेकिन सरकारे शोर कतई ध्यान नहीं दिया द बढ़ते हैं अगले खबर की और करनाल के हमोपूर गाहों में आज उसिख समाच का जमावड़ा लगा कर आज प्रशासन के अधिकारियों के साथ बुलाकात के गई जिसमें प्रशासन के अधिकारियों ने सिख समाच के सभी लोगों को प्रशासन के बड़े अधिकारियों के साथ बाच्चत की गई और करनाल की आमुपूर गाउं में सिख समाज के परिवारों को चार मकानों को तोड़ दिया गया था जिसको लेकर सिख समाज के कहीं बैठ के अब तक हो चुकी है सिख समाज ने दोबारा उसे जगे को घर बनाने का फैसला किया था आज सिख संगतों के सहयोग से कार्य भी शुरू होना था लेकिन प्रिशासन के अधिकारियों के साथ बाच्चत के बाद सिख समाज ने 27 सतारिक के बाद आगे के कार्यवाई का फैसला किया है आज जो मकाननों को लेकर के गाउंबुर के देरा पे जो बाची चल रही थी दोने तो से पंचाटी कठी हुई है और दोनों प्रक्स बहुत बड़ी हैं दोने में पोजिटिवली बात करी और मैंने बाबाजी जी स्वामी जी गोज़ाला के जो संचालक है दाच्छी गुर्दवारा के जो बाबाजी है उन्होंने भी मेरी बात सुनी और बात सुनके आपस में अपनी अलग-अलग बात करी जैसा आपकी जानकरी में है, यहां तुछ पंसायत की जमीन है जो चरांद की। उसमें मकान बनाने से लेकर कोई समर्जित मामला था जिसमें दोनों पक्षों से होई तुछ हमारी बादसीत हो गिभा। और दोनों पक्षों को बता दिया है कि जो कानूनी प्रावदान है और उस बात को लेकर दोनों पक्षों के दाइरे में ही रहकर निकले और दोनों पक्षों की बात्चित भी करवाई है और 27 तारिक पो दुबारा सहमती हुई है बात्चित के तुरू इसका हल निकाल जाए है आज अमुपर गाउं में जो प्रशाशन द्वारा चार मकाम तोड़े गए हैं उनको लेक पता सारे कठ्थे वोगे सुबह ही यहाँ पर प्रशाशन की ओर से उसी दिकारी SDM, DSP, BDPO और और दो तिमे दिकारी बुनते थे उन्होंने फिर आके यह जो यहाँ पर एक मिटिंग कीगी प्रशाशन द्वारा उसमें जो दूसरे पक्स के लोग थे उनकी तरफ से भी जो स्वामी जी हैं वो बीच में थे इतर से बाबा जी, गरमीज सिख जी जो उसावाड़ा है बीच में थे नागरिक अस्पताल के नर्सिंग ओफिसर की मांगे पूरी ना होने के विरोध में बुद्वार को प्रदेश सरकार के खिलाब रोश प्रदर्शन किया और अस्पताल के प्रांगन के बाहर धर्ना दिया धर्ना दे रही नर्सिंग ओफिसर कमलजीत सुमन सोनप्रीत रुपेंगर पुषपेंगर रजनी ने बताया कि नर्सिंग विलफियर एसोसेशन हरियाना के तरफ से नर्सिंग कैडर से संबंदित मांगो में केंद्र के समान नर्सिंग अलाउंस 7200 रुपे केंद्र के समान नर्सिंग ऑफिसर को ग्रूप C से ग्रूप B में शामिल करने और वभाग में डिप्टी डारेक्टर और असिस्टेंट डारेक्टर नर्सिंग के पद को भने के बारे में कई बार सरकार को अफगत कराया जा चुका है लेकिन सरकार और वभाग के तरफ से उनकी मांगों के संबंद में कोई ठोस प्रयास नहीं किये गए उन्होंने कहा कि इनी मांगों को लेकर सुभा 9 बज़े से 11 बज़े तक 2 घंटे के सांकेते का हरताल रखकर रोश व्यक्त करने के निर्णे के तहस जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं हो जाती तब तक 2 घंटे धरना देकर रोश व्यक्त किया जाएगा पिर भी इनकी अंदेकी की जारी है रेगुलर कोल्सी है हमारी और और भी कई खारी मांगे हैं जो सरकार से हम डिमांड करते हैं लेकिन करोना के टाइम पर दी अनक्जम करपचारिया है इन्होंने अपनी जान की बाजी लगाते हैं सौस्त विभाब को अच्छी सेवाएगी हर्याणा के यमननगर पहुंचे वरिष्ट कसान नेता और संयुक्त संगर्शु पाति के संस्थापक गुर्णाम सिंग चड़ुनी का बयान सामने आये जिसमें हम उने कहा कि उनकी पाति पूरे हर्याणा में सभी विधान सभाज सिटों पर चुनाव लड़ेगी इसके अल पात्षुत करते हुए उन्होंने कहा कि बेज़ुपी और जेज़िपी को छोड़कर बागी सभी दलों का समझोते का वकल्प खुला है अगर सम्मान जनक समझोता होता है तो हम चुनावी गटबंदन करेंगे साथी हर्याणा के सभी विधान सभाज शेतर में अपने प्रत पार्टी तो हमने पिछले पुझाब में चुनाव साथ ने बढ़ाई है तो उसके बाद में फिर हमारी नासला होगी थी हर्याणा में का अभी आपने तो एक हफ्ते से पर चार शुरू किया है और यह भी फैसला आप लिया है कि पूरे हर्याणा में चुनाव लड़ेंगे और उसके लिए हम हर जिले में मिटिंग कर रहे हैं हर जिले में प्रेस को निफ्रेंच कर रहे हैं तो बहुत से लोग हमारे पास आभी ने एपलीकेसन लेनिंग हमने शुरू कर दी तो अभी तो बड़ी बड़ी पार्टी नहीं कर पाई है फारीदाबाद में विजली विभाग में टानात XEN के घर में घुसकर अखबार देने वाले के साथ दो बदमाश ने उन्हें लाथी डंडो से बुरी तरह पीटा XEN को काफ़े गंभीर चोटे आई और पूरी घटना से सिटीवी कैमरे में कैद हो गए विने अत्री का कहना है कि जब वो शुकात लेकर सैनिक कालू ने पुलिस चोटी पहुँचे तो उन्हें लगभाग दू घंटे तक चोटी में बेवज़े ही बिठाया गया आज सुवब सार मेरे साथ जो है अखबार वाला आया मेरे घर और उसने मेरे से बिल की डिमांड की कि आपका कुछ बिल पैंडिंग है तो मैंने उसे का कि मेरे को पका GST वाला बिल दे क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि उसमें वो उलजलूल मेरे से पैसे डिमांड कर रहा था जैसे मैंने उसे GST का बिल दिया तो वो चुपटा मेरे यहां से चला गा उसके पांच मिनट बाद ही मैं अपने बच्चों को त्यार करके स्कूल के लिए बस वगरा के लिए थोड़ने के लिए त्यार था उसी वक्त तो अपने तीन-चार साथियों के साथ आके लाठी और डंडों के साथ मेरे परिवार पे उसमें मुझे घर से निकाल कर और अटेक शुरू कर दिया सर उसमें मुझे इटे मारी, डंडे मारे, मेरे सर में बहुत चोटा है, मैं बता नहीं सकता, कि मेरे को अभी भी चक्कर आ रहे हैं सर, और मैं इसकी ट्रीटमेंट के लिए वो कता है। स्टाफ नर्सों ने जजजर के सरकारी अस्पताल में काले बिल्ले लगा कर सरकार का वरोद जताया। दरशल सरकारी अस्पतालों में कारत स्टाफ नर्स हैं पिछले लंबे समय से अपनी मांगों को लेकर सरकार के सामने प्रदश्शन करती आ रही हैं और बता दे के स्टाफ नर्स केंडर सरकार के तरज़ पर 7200 रुपए नर्सिंग अलाउंस देने स्टाफ नर्सों का ग्रूप C में B में लाने और DHS में नर्सिंग डारेक्टर के पोस्ट भरने की मांग कर रही है और मामले को लेकर नर्सों का कहना है कि अगर सरकार उनकी मांगें नहीं मांती तो उनकी अनुशित कालिन हड़ता जारे दहेगी आरे नगर गाउ में हाइ स्कूल को मर जुकिये जानी पर ग्रामिणों में रोश बना हुआ है ग्रामिणों ने स्कूल गेट के सामने बच्चों के साथ धरना दिया और स्कूल बहाली के मांग करते हुए नारे बासे की अखिल भारतिया किसान कॉंग्रस के राश्ट्र संयोजक राजुकुमान धरने को समर्थन देने पहुँचे कहा उनुने कि ही बीज़पिस सरकार का बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा खोकला है हर्याना में प्राकृतिक आपदा के कारण खराब होने वाले फसलों के नुकसान के लिए किसानों को मुआफ़ा देने के लिए चौलाई गारही प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना के अंतरकत बीमा कंपनियों के चैन किया गया मुकेवन चिन आप सिंस्यानी के अधिक्षता में चंडीगर में हुई उचादी कारी प्राप्त क्रे समीति में खरीफ दो हजार चौबश से रवी दो हजार पच्चिस दो हजार चौबश के अवधि के लिए बीमा कंपनियों के चैन को मंसूरी प्रदान की गई हर्यान सायक्त करमचारी मंच के जिला कमेटी ने जिला प्रदान आशूक यादव के अधिक्षता में जिला उपायुत कार्याले के समक्ष धर्ना प्रदुशन करते विए करमचारी की ग्या 21 सुत्री मांगो का मांग पत्र मुख्यमंत्री के नाम गया 500 पा राज्य चेर्मेंट सत्यपाल वर्मा ने इस मौके पर बताया कि हर्याना सरकार के करमचारी विरूदी नीतियों के खिलाफ प्रांतिय कमेटी के आहवान पर प्रदेश के सभी जलाव पाक्तों के कारेलों पर दो अगस्त तक प्रदोशन करते हुए करमचारी की मांग का मांग पत्र मुख्यमंत्री को भिजवाया जाएगा कर्मचारियों के सरकार से मांग है कि उनकी मांगों को सरकार बाच्चिस से हल करे वरना 11 अगस्त को मुख्यमंतरी आवास करनाल का घेराव किया जाएगा तो मुख्यमंतरी नाव सिंग सैनी के नाम हम ये 21 उत्रिय गया पन देंगे और हम ये अपील करेंगे कि बाचीट से यूनियन के साथ बाचीट की जाए अगर आप हमारी यूनियन को बुला करके बाचीट नहीं करते तो 11 अगस्त 2024 को सियम का जो आउस है करनाल के अंदर प्रेक्ट में उसका हम गेराव करेंगे फिलाल इस बुलिटिर में इतना ही चादा खबरों के लिए बने रहे हैं हमारे साथ नमस्कार